भाजपा के बड़े चेहरे में शुमार वरुण गांधी ने निर्दल पर्चा खरीद लिया है, यानी नामांकन पत्र चार सेट में वह भरेंगे। निर्दल पर्चा नामांकन पत्र उनके सचिव ने खरीद लिया और खरीद करके दिल्ली चले गए। वरुण गांधी पीलीभीत से सांसद हैं, उनके टिकट पर ग्रहण लगा हुआ है और अब नामांकन की प्रक्रिया आठ सीटों के लिए शुरू हो गई है। अधिसूचना जारी की गई। वरुण गांधी को भारतीय जनता पार्टी टिकट नहीं देगी या फिर टिकट देगी, देगी तो कहीं और से देगी। वरुण अपने किए गए कमेंट के आधार पर जो नाराजगी मोल लिए हैं उसके लिए खेद प्रकाश करेंगे। किसान आंदोलन के पक्षधर थे, अग्निवीर योजना का उन्होंने विरोध किया था, भारतीय जनता पार्टी की नीतियों के कई नीतियों के खिलाफ उन्होंने अपना कमेंट दिया था जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित अमित शाह और अन्य लोगों को नागवार लगा। वरुण गांधी कभी उत्तर प्रदेश में CM के दावेदार थे, प्रमुख दावेदारों में से एक थे। जब तीन चार नाम चल रहे थे, मनोज सिन्हा जो हमारे यहाँ के हमारे यहाँ से सांसद रहे, और फिर अगला नाम योगी आदित्यनाथ जी का उतना नाम चल नहीं रहा था। वरुण गांधी का नाम हिंदुत्ववादी नेता के रूप में काफी जोर शोर से चल रहा था। संघ की भी मुहर लग लग गई थी और लोग चाह रहे थे कि वरुण गांधी को उत्तर प्रदेश का CM बनाया जाए। बहरहाल वरुण CM नहीं बन पाए, लेकिन अब टिकट के लिए वरुण को भाजपा टिकट देगी अथवा नकार देगी। आइए अब इस विषय पर हम बात करते हैं। राहुल के चचेरे भाई हैं, यानी राहुल गांधी के पिता राजीव गांधी और उनके छोटे भाई संजय गांधी। संजय गांधी की पत्नी मेनका गांधी हैं, जो लगातार छह बार सांसद रही हैं। इस बार उनके टिकट कटने की उम्मीद है। और उनके लड़के वरुण गांधी जो तीन बार सांसद रहे हैं सुल्तानपुर और पीलीभीत से, उनके भी टिकट कटने के कयास लगाए जा रहे हैं। वरुण गांधी झुकने के लिए तैयार नहीं है, ऐसा कहा जा रहा है, और केंद्रीय नेतृत्व उन्हें टिकट देने के लिए तैयार नहीं है जब तक कि वह इस बात के लिए खेद प्रकाश नहीं करते हैं। दोस्तों, अखिलेश यादव की आलोचना करने में भी वरुण गांधी अव्वल नंबर पर रहे हैं, इसलिए वहां से भी कोई उम्मीद नहीं है और अखिलेश यादव ने वहां से अपना प्रत्याशी घोषित कर दिया है। कई बार इस बात की चर्चा की जा रही थी कि वरुण गांधी गठबंधन के प्रत्याशी हो सकते हैं, लेकिन पीलीभीत से आज ही के दिन अभी थोड़ी देर पहले ही समाचार यह ज्ञात हुआ है कि गठबंधन का प्रत्याशी वहां से आ गया है। राजनाथ सिंह जी ने कभी वरुण गांधी को राष्ट्रीय महासचिव बनाया था जब राजनाथ सिंह जी अध्यक्ष थे, और सबसे कम उम्र में सांसद होने वाले वरुण गांधी का नाम आता है।
अब दोस्तों बताते चलें, एक सीट है रायबरेली की। रायबरेली में कभी इंदिरा गांधी हुआ करती थी, जो प्रधानमंत्री थी, बाद में सोनिया गांधी ने उस पर रायबरेली पर कब्जा किया 2004 से 2024 तक लगातार वह बनी रही। तब छोड़ी, हार करके नहीं छोड़ी, उन्होंने अपनी उम्र का तकाजा बताते हुए राज्यसभा में वह चली गई और उन्होंने एक मार्मिक अपील किया कि अब हम लोगों से तो जुड़े रहेंगे, आत्मीय संबंध हमारे बने रहेंगे हृदय से, लेकिन अब इस उम्र की ढलान पर आना जाना और भाग दौड़ करना संभव नहीं है। क्या वरुण गांधी को रायबरेली से ही लड़ाया जाएगा? रायबरेली ऐसी सीट जिसको चाह करके भी भारतीय जनता पार्टी अपने कब्जे में नहीं ले पाई, लगातार पराभव का मुंह देखना पड़ा। ऐसे में आ, क्या भारतीय जनता पार्टी का यह मानना कि गांधी परिवार की यह सीट गांधी परिवार ही ले सकता है, यानी सोनिया गांधी की सीट जब खाली हुई है, अब एक चीज यह है कि उस सीट पर प्रियंका लड़ सकती हैं चुनाव या फिर लड़ सकते हैं राहुल। यदि प्रियंका और राहुल दोनों में से कोई एक आता है तो वरुण गांधी वहां से चुनाव नहीं लड़ेंगे, क्योंकि इतना सारी कटुता के बाद राहुल गांधी के तमाम बयानों का विरोध किया है वरुण गांधी ने, और राहुल गांधी ने भी कहा है कि उसका दूसरा क्षेत्र है, हमारा दूसरा क्षेत्र है, वह हिंदुत्व के लाइन पर चलता है और हमारा यह क्षेत्र नहीं, हम सबको लेकर के चलते हैं, ऐसा उनका कहना है। अब अगर रायबरेली से वरुण को उतारा जाता है तो वरुण हामी भरेंगे या नहीं भरेंगे। दूसरी तरफ रायबरेली में किसे उतार रही है भारतीय जनता पार्टी, अभी तक पत्ता उन्होंने नहीं खोला है, कौन कद्दावर नेता आएगा। हालांकि भारतीय जनता पार्टी के लोग यह देख रहे होंगे कि वहां से आता कौन है। यदि राहुल अथवा प्रियंका आती हैं तो उसी हिसाब से रायबरेली में वह टिकट देंगे, अन्यथा वरुण गांधी को उतार सकते हैं। अब वरुण गांधी उतरने के लिए तैयार है या नहीं है, यह भी देखने की बात है। दूसरी तरफ मेनका गांधी का टिकट इस बार कट सकता है, जो लगातार तीन बार मिनिस्टर रही हैं केंद्र में और छह बार सांसद रही हैं। मेनका गांधी का नहीं लगता कि अब उनको टिकट मिलेगा, उम्र तो अभी इस तरह की नहीं है जहां तक महेंद्र नाथ पांडे और तमाम बढ़ती हुई ढलती हुई उम्र के लोगों को टिकट दिया गया है, वहां यह नहीं है कि मेनका गांधी अभी उस पड़ाव पर पहुंची हैं। लेकिन दोनों में से एक ही को मिलेगा ऐसा बताया जाता है। यदि वरुण को रायबरेली मिलता है तो वह लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे। निर्दल पर्चा आज उनके निजी सचिव ने दिल्ली से आकर के खरीदा और खरीद करके वह चले गए। सत्ताईस तारीख तक नामांकन होना है।
यदि वरुण निर्दल पर्चा भर देते हैं तो क्या भारतीय जनता पार्टी उन्हें कमल का फूल देगी, निशान देगी? और नहीं तो वहां से राहुल गांधी के अत्यंत करीबी जो पहले थे जितिन प्रसाद, वह पूर्व में केंद्रीय मंत्री भी रहे हैं, वर्तमान में योगी की गवर्नमेंट में वह लोक निर्माण मंत्री हैं, उनको वहां से उतारे जाने की बात की जा रही है। एसपी गठबंधन ने भी तमाम प्रत्याशियों को उतारा है और पीली भगत पीलीभीत से भगवत शरण गंगवार को गठबंधन से उतारा गया है। ऐसे में Kya Hoga Varun Gandhi ka राजनीतिक भविष्य? वरुण गांधी को यह भी हो सकता है कि हमारी मर्यादा इतनी है, लोग इतना चाहते हैं कि निर्दल भी जिता देंगे। यह उनका भ्रम हो सकता है, क्योंकि अधिकांश बहुलता में मत लोग दल के आधार पर ही करते हैं। नेताओं का भ्रम बहुत बार टूटा है जब वह दलों से पृथक होकर के निर्दल चुनाव मैदान में उतरे हैं। बड़े-बड़े सूरमा धराशायी हुए हैं, जमानत तक नहीं बची है। ऐसे में वरुण गांधी का यह अल्प अल्प ज्ञान हो सकता है यदि वह ऐसा निर्णय लेते हैं तो। वरुण गांधी के लिए यदि भारतीय जनता पार्टी का दरवाजा बंद होता है तो दूसरा गठबंधन का दरवाजा उनके लिए खुला हुआ है। उन्हें गठबंधन कहीं से सीट दे सकता है, कहीं से टिकट दे सकता है। अब देखना यह है, जो भी स्थिति है एक दो दिन में यह क्लियर हो जाएगा, स्थितियां साफ हो जाएंगी कि वरुण गांधी और मेनका गांधी का राजनीतिक भविष्य क्या होगा। दोस्तों, मैं हूं ब्रजभूषण दुबे, आदरपूर्वक हमारा प्रणाम स्वीकार करें। आज का यह वीडियो पीलीभीत जहां से वरुण गांधी हैं, सुल्तानपुर जहां से मेनका गांधी हैं, सुल्तानपुर जहां से वरुण गांधी थे, पीलीभीत जहां से मेनका गांधी थी, और दोनों माँ बेटे को यहाँ वहाँ किया गया। अगर उनसे नाराजगी हो तो बेटे को भेज दें, बेटे से नाराजगी हो तो माँ को भेज दें, ऐसे ही किया गया। लेकिन आगे क्या होगा यह तो समय ही बताएगा। सादर नमस्कार।